लोकसभा चुनाव में अपनी उम्मीदवारी पेश करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी तीसरी बार काशी पहुंचे थे। ये तीन तस्वीरें पीएम मोदी के काशी दौरे की पूरी कहानी बयां करने के लिए काफी हैं। प्रधानमंत्री ने सबसे पहले दशाश्वमेध घाट पर मां गंगा की पूजा अर्चना की और फिर काशी के कोतवाल कहे जाने वाले काल भैरव से आशीर्वाद लिया। तब जाकर उन्होंने 4 प्रस्तावकों के साथ अपना नामांकन दाखिल किया। पीएम मोदी का नामांकन कई मायनों में बेहद खास था और उसकी सबसे बड़ी वजह है उनके ये 4 prastavak, जिनके नाम पीएम मोदी ने खुद तय किए थे। ये चारों अलग अलग जाति और समाज से ताल्लुक रखते हैं। पीएम मोदी के इन 4 प्रस्तावकों में सबसे पहले हैं पंडित गणेश्वर शास्त्री, जो ब्राह्मण समाज से हैं। खास बात यह है कि इन्होंने ही राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का शुभ मुहूर्त निकाला था। प्रस्तावकों में दूसरा नंबर आता है बैजनाथ पटेल का, जो ओबीसी समाज से आते हैं। ये संघ के पुराने और समर्पित कार्यकर्ता रहे हैं। पीएम मोदी के तीसरे prastavak हैं लालचंद कुशवाहा, ये भी ओबीसी समुदाय से आते हैं, जबकि चौथे prastavak संजय सोनकर दलित समाज से ताल्लुक रखते हैं। माना जाता है कि 4 वर्ग विशेष के प्रस्तावकों के जरिए काशी का सामाजिक समीकरण साधने की कोशिश की गई है, ताकि बीजेपी के 400 सीटों का टारगेट सेट हो सके। पीएम मोदी के चारों prastavak भी उनके लिए यही कामना कर रहे हैं।
मोदी जी ने राम जी की प्रतिष्ठा कराई है अयोध्या में, इसलिए इनका कार्यकाल अधिक महत्व का है। भारतवर्ष का और उन्नयन इनके द्वारा हो, यही हम लोगों की शुभकामना है।
बहुत खुशी हुई कि पार्टी ने कार्यकर्ता का जो ध्यान दिया कि हम जैसे कार्यकर्ताओं को पूछा, इसका तो गर्व है ही।
भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं की पार्टी है और जैसे ही नाम आया हमारे परिवार में, हमारे जो शुभचिंतक हैं, हमारे मित्र हैं, भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता हमको सुबह से ही लगातार बधाई शुभकामना देने का काम कर रहे हैं।
अब देखना यह है कि 4 प्रस्तावकों और मां गंगा के आशीर्वाद के साथ काशी को तीसरी बार अपनी कर्मभूमि बनाने वाले पीएम मोदी को जनता का कितना प्यार मिलता है और वाराणसी के साथ 2014 से शुरू हुआ यह रिश्ता 2024 में कितना आगे बढ़ता है। Bureau report, Zee Media. और आइए अब आपको बताते हैं कि आखिर प्रस्तावकों का रोल इतना खास क्यों होता है। दरअसल किसी भी चुनाव में प्रस्तावकों का रोल बहुत ही खास होता है। निर्वाचन आयोग के मुताबिक prastavak किसी निर्वाचन क्षेत्र के स्थानीय लोग होते हैं जो उम्मीदवार के नाम का प्रस्ताव रखते हैं। आमतौर पर वीआईपी कैंडिडेट के लिए 5 prastavak होते हैं, जबकि आम उम्मीदवार के लिए प्रस्तावकों की संख्या 10 होती है।
इसके अलावा आपको यह भी बताएं कि ये वो prastavak हैं जिनके बारे में भी डिटेल चुनाव आयोग के अंदर जाते हैं और इनके दस्तखत बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। रिटर्निंग ऑफिसर को प्रस्तावकों के हस्ताक्षर सत्यापित करवाने पड़ते हैं। प्रस्तावकों का हस्ताक्षर अगर सही नहीं होता तो उम्मीदवार को मुश्किल भी हो सकती है। अगर सिग्नेचर ठीक नहीं हुआ तो फिर नामांकन पत्र रद्द भी किया जा सकता है। ऐसी स्थिति बनी थी सूरत में और सूरत लोकसभा सीट पर यही देखने को मिला था। यहां पर prastavak का दावा जो है वो गलत पाया गया था और इसके बाद बीजेपी प्रत्याशी को यहां पर विजयी घोषित कर दिया गया था। तो ये prastavak भी महत्वपूर्ण है और इनके दस्तखत भी उतने ही महत्वपूर्ण हैं।
Zee News.